अगर आप में से किसी भी कैंडिडेट ने यूपी डियलेट के लिए फॉर्म फिल किया है तो उनके लिए अच्छी खबर यह है कि पोर्टल पे आपका जो स्टेट वाइस रैंक कार्ड है वो अपलोड कर दिया गया है यानि स्टेट रैंक कौन सी उत्तरपदेश में यूपी में आपकी कौन सी रैंक है इसके लिए रैंक कार्ड जो है वो पोर्टल पे अपडेट कर दिया गया है जैसे कि आप देख रहे हैं यह आपका ओफिशियल पेज है यूपी डियलेट का यहां नाम भी लिखा हुआ है अगर ओफिशियल साइट की बात करें तो ओफिशियल सा इसके बाद आपको अपना रजिस्टेशन नंबर फिल करना है जब आपने अपना रजिस्टेशन किया होगा फॉर्म फिल किया होगा तो रजिस्टेशन नंबर मिला होगा आपको वो रजिस्टेशन नंबर आपको यहां फिल करना है उसके बाद डेट आउप बर्थ मन्थ इयर यानि date of birth में day, month, year आपको फिल करना है जो आपने registration यानि application form में फिल किया है registration के time वही same exact date, month और year आपको फिल करना है फिर इसके बाद आपको capture फिल करना है फिर login कर देना है लोग इन करने के बाद आपको पता चल जाएगा कि आपकी state wise rank कितनी है यानि rank card में आपका state rank क्य है वो सारी information आपको login करने के बाद मिल जाएगी एक या दो दिन में ही आपकी merit list जारी कर दी जाएगी आपको बता दिया जाएगा कि कितने rank से कितने rank तक के student को first merit list में लिया गया है second में लिया गया है तो वहां से आप देख सकते हैं कि आपका selection हुआ है या नहीं हुआ है आ मिला है या non-government college मिला है आगे की जो भी information होगी मैं आपको provide करा दूँगी फिलहाल यह information है कि आपका rank card state जो state rank है वो upload portal पे कर दी गई है यहां से आप check कर सकते हैं जैसे ही आपका जो जैसे ही आपका merit list upload कर दी जाएगी portal पे मैं आपको तुरांट update कर दूँगी तो फिलहाल चैनल को subscribe करने ताकि आपको exact information मिल सके मैं आपको जो भी information provide करूँगी एकदम सही information provide करूँगी तो अगर आपको information अच्छी लगी तो please video को like कर दीजे और चैनल को subscribe जरूर करने थैंक यू